नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया था कि कोविड 19 और Modi सरकार के नीतियों के चलते हमारे देश की आर्थिक विकास दर इस साल 1947 यानी कि आज़ादी के बाद से सबसे निचले स्तर पे जा सकता है। ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूं, ये बहुत सारे अर्थशास्त्री कह रहे हैं, Modi समर्थक भी कह रहे हैं, बड़े-बड़े जो कॉरपोरेट लीडर हैं वो भी कह रहे हैं। कुछ तो कह रहे हैं कि दो साल तक हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो घटने वाली है, कम होने वाली है। लेकिन ये एपिसोड देख के मेरे एक दोस्त ने मुझे फ़ोन किया, मैंने पहले भी उनका जिक्र आपको किया है, और वो Modi जी के बहुत बड़े भक्त हैं, समर्थक हैं। उन्होंने मुझे फ़ोन करके पूछा कि यार तुम कह रहे हो कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत नीचे जाने वाली है, लेकिन ये मुझे बताओ अगर ऐसी बात ही होती तो अप्रैल में लॉकडाउन के बाद जो नौकरियां गई थी वो सारे वापस कैसे आ गए? तो मैंने उनसे पूछा कि भाई तुमने कहाँ देखा कि सारी नौकरियां वापस आ गई है? तो उन्होंने बोला चलो कोई बात नहीं, नौकरियां सारी ना वापस आई हो, लेकिन आप बताओ कि 95% से ज़्यादा वापस तो आ चुकी है ना। अगर ऐसा ही हाल होता इकोनॉमी का तो 95% सिर्फ तीन महीने में जुलाई तक में कैसे वापस आ गई? खैर उनका बात गलत नहीं है, उनकी ये जो बात है वो गलत नहीं है, क्योंकि आप देखिए कि लॉकडाउन के तुरंत बाद मार्च से अप्रैल के बीच लगभग 12 करोड़, 12 करोड़ से भी थोड़ा ज़्यादा नौकरियां गई थी। ये डेटा किसका है? ये डेटा है CMIE का। मैं CMIE का हर वक्त जिक्र करता रहता हूं आप लोगों तक, क्योंकि वही हर हफ्ते नौकरियों का डेटा निकालती है, सर्वे करती है, तो वही डेटा हम लेते हैं। अगर हम आ, जुलाई का डेटा देखें तो CMIE का ही डेटा हमें बताती है कि ये जो 12 करोड़ जो नौकरियां चली गई थी अप्रैल में, उनमें से 11 करोड़ वापस आ गई हैं। मतलब अभी सिर्फ 1 करोड़ के आसपास नौकरियां हैं जो कम है मार्च की तुलना में। तो आप देख लीजिए कि लॉकडाउन तो पूरी तरह खुला नहीं है, बहुत जगह पे अभी भी लॉकडाउन चल रहा है, लोग डर के मारे फैक्ट्री ऑफिस जा भी नहीं रहे, काम पे भी नहीं जा रहे हैं। तो ये सारा जब खत्म हो जाएगा तो आप सोच सकते हैं कि जल्द ही, हो सकता है अगस्त में ही जो नौकरियां गई थी वो वापस आ गई हो। ल-, आ, लेकिन ये जो नौकरियां वापस आई है ना, इसमें आपको एक चीज़ मैं बता दूं कि इसमें असली चेहरा देश के नौकरियों का नहीं दिखता, ये छुपा हुआ है। और इसी छिपे हुए बेरोजगारी का, जो रोजगार के बीच में छिपे हुए बेरोजगारी है, उसी का पोल खोलूंगा, उसी का हिसाब लगाऊंगा आज के एपिसोड में।
तो मैंने कहा था मैं CMIE का डेटा लूंगा नौकरियों का, तो मार्च में अगर हम देखें तो लगभग 40 करोड़, उनतालीस करोड़ 60 लाख नौकरियां हमारे देश में थी। नौकरी मतलब कोई भी तरीके का काम, कोई भी तरीके का रोजगार। इसका मतलब ये नहीं है कि ये वेतन वाली नौकरी है या सैलरीड जॉब है, इसमें सब कुछ आता है, बिजनेस भी आता है, जो खेती में काम करते हैं वो भी आते हैं। अगर हम अप्रैल में देखें तो सीधा ये साढ़े सत्ताईस करोड़ पे उतर आया। लॉकडाउन हुआ, साढ़े सत्ताईस करोड़ पर ये उतर आया है। और जुलाई में आप जाकर देखेंगे तो ये वापस आ चुका है साढ़े अड़तीस करोड़ के आसपास। तो अगर हम देखें कि मार्च की तुलना में जुलाई में लगभग सत्तानवे प्रतिशत नौकरियां, उससे भी ज़्यादा वापस आ चुकी है। लेकिन जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि इस आंकड़ों को हमें अनपैक करना है। आपने देखा होगा ना, जैसे अमेज़न से चीज़ आता है उसको आप अनपैक करते हैं, अंदर क्या है आपको पता चलता है, या कभी कोई भी जो ई कॉमर्स है, कभी-कभी जो आपने ऑर्डर किया है वो आता है, कभी-कभी जो ऑर्डर किया है वो नहीं आता है। तो अनपैक करने से ही हमें असली चेहरा इसका पता चलेगा। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे जो कृषि में यानी कि खेती में नौकरियां हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा हमारे देश में खेती में ही नौकरियां होती है। खैर, उससे पहले एक चीज़ आपको बता दूं जिसको कहते हैं डिसगाइज्ड Unemployment. ये सब अर्थशास्त्री मानते हैं कि हमारे देश में खेती में डिसगाइज्ड यानी कि प्रच्छन्न यानी कि छिपी हुई बेरोजगारी है। इसका मतलब क्या है कि आप सोच लीजिए कि एक परिवार में तीन बेटे हैं और जो इतना उनके पास ज़मीन है वो दो लोग काम करे, श्रम करे तो उसी के लायक ज़मीन है, उससे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत नहीं होती। अगर दो ही बेटे होते तो भी उतना ही उत्पादन होता, उतना ही परिवार का आय होता। मैं बेटे कह रहा हूँ कि हमारे देश में औरतों को काम लगभग नहीं मिलता है। आप पूछ सकते हैं कि बेटियां क्यों नहीं किया, क्योंकि औरतों को काम नहीं मिलता है हमारे देश में। आप कोई भी आंकड़ा देख लीजिएगा। खैर, मैं वापस जाता हूँ वो प्रच्छन्न यानी कि छिपे हुई बेरोजगारी पर। अब तीनों जो बेटे हैं वो जाकर काम करते हैं खेत में। आप उनसे पूछेंगे कि आप करते क्या हैं, वो बोलेंगे हम तो खेती करते हैं जी। ये अगर आप ठीक से देखेंगे तो सिर्फ दो लोगों की जरूरत थी, तीन काम कर रहे हैं, यानी कि एक जो है ना वो बेरोजगार है। उसे लगता नहीं है वो बेरोजगार है, लेकिन वो बेरोजगार है क्योंकि उसके काम से ना उत्पादन बढ़ रहा है ना घर की आय बढ़ रही है। तो इसी को कहते हैं छिपी हुई यानी कि डिसगाइज्ड यानी कि प्रच्छन्न बेरोजगारी। क्योंकि ये जो काम कर रहे हैं ना ही इसकी ज़रूरत है, ना इससे कोई उत्पादन बढ़ रहा है, तो इसीलिए ये अननेसेसरी अनप्रोडक्टिव लेबर है।
एक 2016 के जो रिपोर्ट आई थी उसमें कैलकुलेशन किया गया था, सरकारी आंकड़ों को लेकर कैलकुलेशन किया गया था और इसमें एक अंदाज़ा लगाया गया था कि हमारे देश में इस तरीके की छिपी हुई बेरोजगारी, डिसगाइज्ड Unemployment, लगभग 5.2 करोड़ है, यानी कि 5 करोड़ 20 लाख ऐसे लोग हैं। और ये मैं 2016 की बात कर रहा था, खैर उस टाइम में भी जितने लोग काम कर रहे थे आज उससे ज़्यादा नौकरी बढ़ी नहीं है, कमी हुई है। तो 5 करोड़ 20 लाख ऐसे हैं जो डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयड है। उसमें से ज़्यादातर औरतें हैं जो हाथ बटाती है, थोड़ा बहुत कहते हैं हम काम करते हैं, लेकिन उनके काम से कोई फ़ायदा नहीं है या कोई भी उत्पादन में या आय में बढ़त नहीं होती है। ज़्यादातर ये जो हैं ये खेती में हैं। और मैं अगर मार्च के भी खेती के नंबर ले लूँ कि मार्च में कितने लोग खेती में काम कर रहे थे, तो उसमें भी आपको बता सकता हूँ कि कम से कम आप सोच लीजिए कि 20-25% लोग ऐसे होंगे जिनकी ज़रूरत नहीं है, जो छिपे हुए बेरोजगार हैं। तो ये नंबर हम ले लेते हैं, मार्च में 11.7 करोड़, यानी कि 11 करोड़ 70 लाख लोग खेती में, कृषि में काम कर रहे थे, रोजगार उनको मिला हुआ था। लॉकडाउन के चलते आप जानते हैं कि वो कम नहीं हुआ, अप्रैल में 11.7 और धीरे धीरे बढ़ता गया। अगर हम जून का डेटा ले गए तो वो 13 करोड़ पे पहुंच गया था। जुलाई में थोड़ा कम हुआ है, फिर भी 12 करोड़ 60 लाख लोग खेती में काम करते हैं। इसका जुलाई में वो कर रहे थे। इसका एक बड़ा कारण ये है कि आप जानते हैं कि हमारे शहरों से लॉकडाउन के चलते कितने लोग जो दिहाड़ी मजदूर हैं, छोटा मोटा कारोबार करते हैं, कहीं पे चाय बेच रहे हैं, पकौड़े बेच रहे हैं, कोई थोड़ा मजदूरी करता है, कहीं पे प्लम्बर का काम करता है, ये सब लोग घर वापस चले गए। तो लगभग आठ से अस्सी लाख से एक करोड़ लोग वापस गए, जिसको Reverse Migration कहा गया है। अब ये सब लोग जो गए हैं उनमें से बहुत लोग क्या कहाँ गए हैं, खेती में वापस चले गए। वो अपने खेत पे गए हैं, हाथ बटा रहे, लेकिन उनकी ज़रूरत नहीं है। तो आप देख लीजिए कि अप्रैल से जुलाई में जो खेती में नंबर बढ़ा है रोजगार का, वो पेपर पर आंकड़ों में तो रोजगार दिख रहा है, लेकिन मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि उनमें से आधे से ज़्यादा ऐसे होंगे जिनकी कोई ज़रूरत नहीं थी, वो छिपे हुए यानी कि डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयड है। तो इस ग्रोथ का, ये जो रोजगार बढ़ा है उसको आप थोड़ा सोच कर देखिएगा, टटोल कर देखिएगा, ये असली रोजगार बढ़ने का नहीं साइन नहीं है। खैर अगर हम इसको कंपेयर करके देखें कि दिहाड़ी मजदूर कितने थे, आप याद रखिएगा कि दिहाड़ी मजदूर ज़्यादा शहरों में ही है, गांव में जो दिहाड़ी मजदूर हैं वो कुछ खेतों में काम करते हैं, लेकिन वो कभी-कभी खेती, अपना काम खेती ही बताते हैं। और साथ में एक और चीज़ आप देखेंगे कि जो मनरेगा वगैरह में काम करते हैं उनको भी दिहाड़ी मजदूर के तौर पे देखा जाएगा। आप देखेंगे कि मनरेगा में काम बढ़ा है, इसलिए दिहाड़ी मजदूर का जो नंबर है वो बड़ा होगा। लेकिन अब एक चीज़ देखिए कि मार्च में दिहाड़ी मजदूर हमारे देश में 12 करोड़ 70 लाख थे एक झटके में। जब लॉकडाउन हुआ एक झटके में 9 करोड़ से ज़्यादा ऐसे जो दिहाड़ी मजदूर हैं या छोटे मोटे कारोबारी हैं, जो सेल्फ एम्प्लॉयड कहा जाता है जिनको, ऐसे लोगों की रोजगार ख़त्म हो गई। 9 करोड़, 12 करोड़ में से 9 करोड़ की ऐसे रोजगार ख़त्म हो गए। तो हम कंपेयर करके देखते हैं मार्च से जुलाई के बीच 12 करोड़ 70 लाख लोग मार्च में दिहाड़ी मजदूर का काम करते थे। जुलाई में आप देखिए कि अप्रैल में 9 करोड़ कम हो गए, लेकिन जुलाई आते आते ये 12 करोड़ से ज़्यादा हो गया है। इस वक्त मार्च और जुलाई का अगर हम कंपैरिजन कर ले तो सिर्फ 68 लाख ऐसे रोजगार के अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो अभी नहीं है दिहाड़ी मजदूरों का, यानी कि 68 लाख दिहाड़ी मजदूर कम हो गए हमारे देश में। आप कहेंगे कि अगर शहरों से गांव गए इतने लोग आठ अस्सी लाख से 1 करोड़ के बीच, तो सिर्फ 68 लाख दिहाड़ी मजदूर कम कैसे हुए, कैसे हो सकता है? क्योंकि ज़्यादातर तो ऐसे दिहाड़ी मजदूर ही थे, वो अगर चले ही गए हैं तो जितने लोग गए हैं उससे कम दिहाड़ी मजदूरी में कमी आई है। जी हाँ, इसका एक बहुत बड़ा कारण है जो मैं अभी आपको बताता हूँ, एक खतरनाक कारण है, ये खतरनाक कारण है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि सैलरी वाली नौकरियां जो कि रेगुलर वेतन वाली नौकरियां हैं वो बहुत तेज़ी से गिरी है लॉकडाउन के बाद। लॉकडाउन के बाद जितनी गिरी, गिरी है उसके बाद और भी गिर, गिर गई है, जुलाई में और भी गिर गई है। अगर हम 2019-20 मतलब अप्रैल 2019 से मार्च 2020 का एक आंकड़ा ले तो औसतन 8 करोड़ 61 लाख लोग हमारे देश में ऐसे थे जो कि जिनके पास सैलरी वाली जॉब थी, सैलरी वाली नौकरी थी, रेगुलर वेतन वाली नौकरी है। और आप जानते हैं कि वो सबसे अच्छी नौकरी होती है क्योंकि उसमें सुरक्षा होता है, ज़्यादातर उसमें सैलरी भी, वेतन भी, आय भी ज़्यादा होती है। ये CMIE का डेटा है। अगर हम अप्रैल में आकर देखें तो वो गिरकर 6 करोड़ चौरासी लाख पर आ गई, यानी कि एक लाख एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास नौकरियां कम हो गई। जून में आते आते ये काफ़ी बढ़ गई, 7 करोड़ 22 लाख लोगों का आप देख सकते हैं कि काम बढ़ गया, मतलब लगभग 40 लाख लोगों को वापस वेतन वाली नौकरियां मिल चुकी थी। तो लग रहा था कि जुलाई में आते आते हो सकता है कि ज़्यादातर वेतन वाली नौकरियां जो है वो वापस आ जाएगी, लेकिन जी नहीं, ऐसा नहीं हुआ।
जो 50 जून और जुलाई के बीच, जून और जुलाई के बीच 50 लाख और लोगों की जो सैलरी वाली लोग लोग थे उनकी नौकरी गई है। तो अगर हम जुलाई के नंबर देख लें तो 6 करोड़ बहत्तर लाख लोगों के पास सैलरी वाली, रेगुलर वेतन वाली नौकरी है। तो आप अगर अप्रैल और जुलाई का कंपैरिजन कर लें, अप्रैल में मैंने बताया था कि लॉकडाउन के चलते बहुत तेज़ी से गिरी थी, छः करोड़ चौरासी लाख पर गिर गई थी सैलरी वाली नौकरियां, लेकिन जुलाई में उससे भी कम हो गई। यानी कि लॉकडाउन के बाद भी, लॉकडाउन खुलने के बाद भी, धीरे धीरे जो खुल रहा है उसके बाद भी सैलरी वाली नौकरियां और भी घटी है। तो आप देखिए कि ये जो पूरी रिकवरी की स्टोरी है, जिसके बारे में मेरे दोस्त ने मुझे फ़ोन करके कहा था कि नौकरियां वापस आ रही है, ये कैसी नौकरियां हैं? सैलरी वाली नौकरियां, सिक्योर नौकरियां, जो सुरक्षित नौकरियां हैं, अच्छे वेतन वाले नौकरियां हैं, वो घट गई है और जून और जुलाई के बीच में भी ज़्यादा घटी है। और कृषि में जहाँ पर छिपी हुई बेरोज़गारी ज़्यादा होती है वहाँ पे नौकरियाँ बढ़ी है। ये भी हो सकता है कि सैलरी वाले जो लोग हैं कुछ वो दिहाड़ी मजदूर बन गए हैं या छोटे मोटे कारोबार में चले गए हैं, सैलरी मिल रही थी वो छोड़ कर नौकरी नहीं है, वो नौकरी चली गई, तो अब कहीं पे उन्होंने खोमचा लगा लिया है या और पकोड़े बेच रहे हैं। तो ये है पूरी जो नौकरियां वापस आने की स्टोरी है, इसमें छिपी हुई असली स्टोरी, असली कहानी, यानी कि रोजगार में छिपी हुई बेरोजगारी की कहानी। तो अब अगर आपको व्हाट्सएप पे कोई मैसेज करे कि देखिए किस तरीके से रोजगार वापस आ गया है, या आपके दोस्त आपको फ़ोन करे, तो ये वीडियो उन तक ज़रूर पहुंचा दीजिएगा, क्योंकि यही असली कहानी बताती है।